Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है अमित किलोर और internal security के इस सीरीज में मैं आपके सामने लेक्चर नंबर 10 लेकर आ रहा हूं। It is a continuation of the last lecture. कल की जो क्लास थी उसमें हमने Cyberterrorism और Cybersecurity के बारे में पढ़ा था। आज हम उसी क्लास को कंटिन्यू करते हुए उसके अंदर कुछ और जो डिटेल्स हैं, Cybersecurity के और जो इश्यूज हैं और उस पर government policies, Indian government policies और इंडियन गवर्नमेंट लीगल फ्रेमवर्क क्या एग्जिस्ट करता है, ऐसे साइबर थ्रेट्स जिनके बारे में हमने कल पढ़ा था, उनसे भारत के क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर और क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को बचाने के लिए। मैं ये बात पहले भी कह चुका हूं कि Cyberterrorism और Cybersecurity आंतरिक सुरक्षा अर्थात internal security का सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण मुद्दा बचा हुआ है। पिछले 2 से 5 सालों के बीच में आप जितने भी कॉम्पिटिटिव exam में internal security टॉपिक है, अगर आप मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखेंगे तो वो हमेशा Cybersecurity और Cyberterrorism से रिलेटेड रहते हैं। ये टॉपिक को बिल्कुल भी ध्यान से मत छोड़िएगा, इसीलिए इसको दो भागों में बांटकर किया जा रहा है because of the importance it entails. आप लोगों ने कल मुझे, मैंने जैसे आपसे कहा है कि अगर कोई भी जरूरत हो और क्वेश्चंस आपको पूछने हो तो आप यूट्यूब वीडियो के कमेंट्स में पूछ-, क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। सो आपने कल का जो वीडियो था उसमें बहुत सारे से क्वेश्चंस पूछे थे, तो मैं उन क्वेश्चंस का आपको जवाब देता हूं जो आपने कमेंट्स के द्वारा पूछे थे क्लास स्टार्ट करने से पहले। ये हर बार पॉसिबल नहीं होता है। अगर किसी भी वीडियो सीरीज में, पूरी की पूरी internal security की वीडियो सीरीज में आपको कोई भी क्वेश्चंस हो तो प्लीज वीडियो के नीचे कमेंट्स में जरूर पूछ सकते हैं। मैं उन्हें खुद पढ़ता हूं और मैं उन्हें खुद जवाब देता हूं। हाँ, जब कुछ जैसे दो सीरीज थी, दोनों ये कंटिन्यू कर सकते थे, तो मैंने सोचा कि मैं कुछ क्वेश्चंस आपसे आज डिस्कस भी कर लूंगा। तो एक सवाल पूछा गया है कि जब बिटकॉइन का कोई पता नहीं लगा सकता तो हैकर्स अपनी पर्सनल लाइफ में कैसे यूज करते होंगे अगर उन्हें कोई उनकी बेसिक नीड पूरी करनी हुई तो। उसी तरीके से सेम राजा का सवाल भी यही है कि बिटकॉइन का प्रयोग कैसे होता है, how to use bitcoin as it is not physical, what is the profit from this, means what if someone has to buy something from bitcoin, can he use it. ठीक है, तो सवाल कल हमने बिटकॉइन नाम की एक क्रिप्टो करेंसी के बारे में डिस्कस किया था और सब लोगों का सवाल यह है कि आखिर बिटकॉइन को यूज कैसे करते हैं, राइट। आ, संजना ने भी एक्चुअली में उसी से रिलेटेड सवाल किया है। जैसे हमें ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए बैंक में डिपॉजिट करना पड़ता है, वैसे बिटकॉइन कैसे मैनेज होता है। ठीक है, तीनों के तीनों सवाल बिटकॉइन से रिलेटेड है, कहां पे रखे जाते हैं, कैसे रखे जाते हैं, वैलिड क्वेश्चन है, बिल्कुल सही कहा। देखो एक बात बताता हूं साइबर वर्ल्ड के बारे में और फिजिकल वर्ल्ड के बारे में। Cyber world exactly physical world की तरह काम करता है।
साइबर से related, Cybersecurity, Cyberterrorism से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं, जो कंफ्यूजन है, वो इसलिए है क्योंकि वो साइबर वर्ल्ड में जो भी कोई चीज होती है उसको नया वर्ड का नाम दे देते हैं। काम एग्जैक्टली वही होता है। तो जो अपराध फिजिकल वर्ल्ड में हो रहा है उसी अपराध को जब साइबर वर्ल्ड में किया जाता है तो उसको नाम बदल देते हैं। उसी प्रकार से जो करेंसी फिजिकल वर्ल्ड में यूज की जाती है उसको जब डिजिटल वर्ल्ड में यूज किया जाता है तो नाम बदल देते हैं। हावेवर, अगर तुम्हारे दिमाग में ये बात तुम्हें अच्छी तरह से पता है कि it is exactly how it works in the physical world, वही चीज वहां पर भी होती है, तो आपको सुन, अ, समझने में थोड़ी सी आसानी रहेगी। बस उस जार्गन वर्ड को, वो जो इम-, कुछ टेक्निकल जो वर्ड होता है उसको पकड़ने की जरूरत है। तो बिटकॉइन के बारे में बताता हूं। देखो, बिटकॉइन यूजुअली एक वॉलेट में रखा जाता है जो कि डिजिटल वॉलेट होता है। इस समय आप अपने गूगल प्ले स्टोर पर जाएंगे और बिटकॉइन वॉलेट डालोगे तो वहां पर कई सारे बिटकॉइन वॉलेट खुल जाएंगे आपके पास। उन बिटकॉइन वॉलेट को आप नॉर्मल अपने ईमेल के द्वारा या अपने नॉर्मल, यूजुअली वो ईमेल से ही रजिस्टर होते हैं, उस पर कीजिए और उस वॉलेट में जैसे आप फिजिकल वॉलेट में अपने पैसे रखते हैं वैसे रख सकते हैं। ठीक है, जो बिटकॉइंस में ज्यादा यूज करते हैं या ज्यादा डील करते हैं वो अपने बिटकॉइंस को अपने कंप्यूटर पर ऑफलाइन भी डाउनलोड कर सकते हैं। वो रहेंगे डिजिटल स्पेस में, ऐसा नहीं है कि ऑफलाइन डाउनलोड कर लिया तो कहीं निकाल सकते हैं। मतलब कि कंप्यूटर पे, जैसे आप सोच के देखिए कि आपके कंप्यूटर पर, आपके लैपटॉप पर इस समय जो फोटोज हैं वो सब ऑफलाइन है, राइट? बिना इंटरनेट के भी आप उसे खोलकर देख सकते हैं। उसी तरीके से जो आपके बिटकॉइन है वो भी बेसिकली आप बिना इंटरनेट के खोलकर देख सकते हैं अगर आप उसे अपने एक ऑफलाइन वॉलेट में। सो दो तरीके के वॉलेट हैं, एक तो हो गया ऑनलाइन वॉलेट जो कि ऐप के द्वारा यूज किया जा सकता है, और एक होता है ऑफलाइन वॉलेट। दोनों की दोनों चीजें एप्लीकेशन है, ये भी एप्लीकेशन है, ये भी एप्लीकेशन है। जैसे यूट्यूब एक एप्लीकेशन है, जैसे वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक एप्लीकेशन है, जैसे क्रोम एक एप्लीकेशन है, उसी तरीके से बिटकॉइन वॉलेट की भी एप्लीकेशन होती है। अगर आप ऑफलाइन डाउनलोड कर लेंगे तो उस पर आपके सारे के सारे बिटकॉइन ऑफलाइन डाउनलोड हो जाएंगे। बिटकॉइन होता क्या है? बिटकॉइन एक कोड है। टेक्निकली स्पीकिंग, जैसे आप फिजिकल करेंसी क्या होती है, फिजिकल करेंसी एक कागज का टुकड़ा होता है जिसपे लीगल गारंटी होती है कि उसकी वैल्यू 100 रुपए है या 2000 रुपए है या 500 रुपए है, जितनी भी होती है लीगल वैल्यू। जिस दिन वो लीगल गारंटी हटी उस दिन वो पेपर किसी भी वैल्यू का नहीं है। उसी तरीके से बिटकॉइन एक कोड है, लंबा सा डिजिटल कोड है, ठीक है। उस डिजिटल कोड को आप डाउनलोड करके रख सकते हैं, वो स्पेशल यूनिक डिजिटल कोड होता है। हर एक बिटकॉइन का स्पेशल यूनिक डिजिटल कोड है। तो अगर उतने ही डिजिटल कोड, जैसे आपके पास 200 बिटकॉइन है, अगर वो डिजिटल कोड आप, वैसे 200 बिटकॉइन बहुत महंगे हैं, इस समय एक बिटकॉइन 25 लाख रुपए का है, One bitcoin today at this moment is equal to 25 lakh rupees. जैसे कि एक डॉलर अस्सी रुपए के करीब होगा, एक पाउंड इस समय नब्बे पचानवे रुपए होंगे, यूरो साठ सत्तर रुपए है। उसी तरीके से एक बिटकॉइन 25 लाख रुपए के बराबर है अभी। तो मतलब कि अगर आप एक लाख रुपए का भी एक बिटकॉइन खरीदेंगे तो भी सिर्फ पॉइंट टू फाइव बिटकॉइन आपके पास आएंगे। तो वो उसको है। अब सवाल ये उठता है कि प्रॉफिट क्या है कि इसका किसी को कुछ खरीदना हो। देखो बहुत सारे से हमने कल इसीलिए डार्क वेब भी पढ़ा था। जो डार्क वेब है वहां पर अमेजॉन जैसे ई कॉमर्स की वेबसाइट है जहां पर बिटकॉइन एक्सेप्ट किए जाते हैं पेमेंट के तौर पर। अब देखिए फोन पे आप अगर किसी वेबसाइट पर जाते हैं तो वहां पर कई तरीके दिए जाते हैं आपको पेमेंट के। फोन पे से कर लो, पेटीएम से कर लो, और भी कई तरीके हैं, राइट। कैश दे दो, आ, कई बार कूपन दे दो, अमेजॉन के कुछ कूपन्स में पेमेंट हो जाती है, राइट। ओयो ओयो मनी कुछ होती है। कई बार आप पबजी खेलते थे तो उसमें पबजी के लिए कुछ अलग से पबजी मनी टाइप की कोई चीज होती है किसी भी वीडियो गेम में। उसी प्रकार से बहुत जगहों पर बिटकॉइन भी एज ए पेमेंट एक्सेप्ट किया जाता है। बट सेकेंडली मोर इंपॉर्टेंट बात यह है कि जैसे अगर मैं आपको सौ डॉलर दूं तो आप उसको रुपयों में कैसे बदलोगे? किसी भी फॉरेन एक्सचेंज के ऊपर, मतलब कि एक्सचेंज होते हैं जहां पर आपको पैसा बदल सकते हैं एक करेंसी से दूसरी करेंसी में। उसी तरीके से बिटकॉइन के एक्सचेंज भी एग्जिस्ट करते हैं। तो अगर आपके पास बिटकॉइन है और ऑनलाइन ही वो आप उसी एक्सचेंज पर जाएंगे और उसको किसी भी करेंसी में बदलवा सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपके पास 100 बिटकॉइन है, आप उस करेंसी पर एक्सचेंज पर जाएंगे, आप बोलेंगे कि मुझे 100 बिटकॉइन बेचने हैं। जैसे रियल लाइफ में अगर आप 100 डॉलर बेचते तो थोड़ा सा 8.5% की फीस कट के आपको उसके पैसे मिल जाते हैं। तो 100 डॉलर कितने रुपए का हो गया? अस्सी हजार रुपए का। लेकिन जब आप उसे बेचेंगे तो वो 79,500 रुपीज आपको मिल जाएंगे, 500 रुपए की फीस कट जाती है। उसी तरीके से बिटकॉइन में जब आप उसे ऑनलाइन एक्सचेंज पर बेचेंगे तो थोड़ी सी 0.5% फीस कट के आपको वो पैसा आपकी जो भी आपने करेंसी चुनी होगी उसमें मिल जाएगी। And then they can use it. वो अपनी पर्सनल लाइफ में बेसिक नीड भी पूरी कर सकते हैं। बिटकॉइन बिल्कुल फिजिकल करेंसी की तरह काम करता है, सिर्फ और सिर्फ ये फर्क है कि ये सिर्फ ऑनलाइन रहता है। आपके पास जो पैसा है, अगर आप लॉजिकली देखो, देखो सोचने की बात क्या, कंफ्यूजन क्यों नहीं है। आपके पास जो पैसा है आपको लगता है कि वो फिजिकल है, बट अगर सच्ची में सोचोगे तो वो सिर्फ कागज है। Think about it, think really hard about it कि जो पेटीएम के पैसे हैं वो तो डिजिटल है, सिर्फ कोड ही तो चल रहा है। पेटीएम को कैसे पता आपके पेटीएम में इस समय पचास हजार रुपए हैं? इट्स जस्ट अ कोड, कुछ कोड के अलावा कुछ नहीं है। उसी तरीके से बिटकॉइन भी एक बस कोड होता है। फिजिकल करेंसी पे भी किसको पता कि आपके पास हजार रुपए है, दो हजार रुपए है, वो सिर्फ कागज का टुकड़ा ही तो है। वो तो बस सेंट्रल बैंक ने गारंटी दे रखी है कि वैसा कागज का टुकड़ा जो स्पेसिफिकली सेंट्रल बैंक ने प्रिंट किया हुआ है उसके बेसिस पर वो आपको दो हजार रुपए की वैल्यू देने के लिए हमेशा बाधक है।
क्रिप्टो करेंसी में भी यही है कि वहां पर एक गारंटी जो है कि इसकी इतनी वैल्यू है, वो गारंटी दी है उस पूरे के पूरे नेटवर्क ने, जो कल आपको मैंने बताया था ब्लॉकचेन के द्वारा हर ट्रांजैक्शन को कंफर्म करता है। ठीक है, अर्पित राज का सवाल है व्हाट इज अनियन। अनियन सही सवाल है, ये भी Cybersecurity से रिलेटेड है। आपने जो भी वेबसाइट देखी होगी आप देखेंगे उसके पीछे डॉट कॉम लगा होता है, जैसे YouTube dot com, Amazon dot com, Flipkart dot com, या जो भी आप यूज करते हैं, राइट, study I Q dot com. बहुत सारी इन भी रखी होंगी जिनके पीछे इन लिखा होता है, YouTube dot in, Google dot in. कुछ ऑर्ग भी होती है, ऑर्ग यानी ऑर्गेनाइजेशन। ये जो वेबसाइट होती है इनको कहा जाता है डोमेन नेम। ठीक है, कॉम का मतलब होता है कमर्शियल, यानी जिसके पीछे भी डॉट कॉम है कमर्शियल वेबसाइट है। इनका मतलब डॉट इंडिया, स्पेसिफिकली अगर कोई इंडिया की वेबसाइट है तो वो डॉट इन यूज कर सकता है। इसके कुछ अलग अलग पर्पस होते हैं। ये जो सारी वेबसाइट है dot com, dot in, dot org, ये सब की सब नॉर्मल ब्राउजर्स अर्थात क्रोम, सफारी, ओपरा, फायरफॉक्स से एक्सेस हो जाती है। डॉट ओनियन एक प्रकार का डोमेन नेम है, बट ये डोमेन नेम प्राइवेसी फोकस्ड है। ये जो वेबसाइट होती है ये नॉर्मल ब्राउजर्स के द्वारा नहीं, सिर्फ एक स्पेसिफिकली ब्राउजर के द्वारा ही एक्सेस होती है, जिसे कहा जाता है Tor browser, T O R, Tor browser. जैसे क्रोम एक ब्राउजर है, उसी तरीके से एक होता है टॉर। क्रोम नॉर्मल वेब को सर्फ करने के लिए बना है। टॉर जो डार्क और डीप वेब में जो सीक्रेट वेबसाइट्स हैं जिनके पीछे डॉट ऑनियन लिखा होता है उनको सर्फ करने के लिए बना है। ठीक है, तो डॉट ऑनियन कहने का सिर्फ ये मतलब है कि किसी वेबसाइट के पीछे लिखा होगा, सपोज कीजिए एग्जाम्पल डॉट ऑनियन, तो ये वेबसाइट जो है ये क्रोम से नहीं आप एक्सेस कर पाएंगे, इसके लिए आपको टॉर डाउनलोड करना पड़ेगा। ये अभी भी आप ट्राई कर सकते हैं, डाउनलोड टॉर, आप टॉर डाउनलोड कर लेंगे। जब आप क्रोम यूज करते हैं तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, गूगल, फेसबुक या फिर गवर्नमेंट एजेंसीज आपकी सारी की सारी एक्टिविटी को ट्रैक कर सकती है, पता कर सकती है कि आपने कौन सी वेबसाइट खोली, कहां से खोली है, आपका आईपी एड्रेस क्रॉस, आपका आईपी एड्रेस यानी कि आपकी जो कंप्यूटर की फिजिकल लोकेशन है वो भी उसके अंदर कैच हो जाती है। जब टॉर यूज करते हैं तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन ये नहीं पता चला सकती है कि आपने कंप्यूटर से वेबसाइट एक्सेस कहां से की है। ठीक है, पूजा ने पूछा था कि सर जो ये क्लास है is it enough for the intelligence bureau और कोई और किताब पढ़ने की जरूरत है। ये जो सीरीज होगी जिसमें अभी तीन चार वीडियोस और बचे हुए हैं, is absolutely completely enough for the internal security.
for any single exam of competitive exam in India. The reason being is that कि सबसे पहले internal security का जो सिलेबस है वो हर कॉम्पिटिटिव exam में सेम है, जो उन्होंने यूपीएससी है सबने कॉपी पेस्ट किया हुआ है, डिटो है सब, आप कहीं पे भी चेक कर लीजिएगा। सो ये and we are covering it comprehensively, ठीक है, हम इसको पूरा का पूरा एक एक घंटे के हर टॉपिक पे समय बिता रहे हैं। सो सारी की सारी है। इसके साथ साथ आप कोई एक बुक पिक कर लीजिए जिससे आप रीड करके आपको रिवाइज करने में आसानी रहे। This series and one book just to revise and make notes and just अगर कहीं से आप Current Affairs से कोई एडेड पॉइंट्स पढ़ते हैं तो वो आपके काम आ जाएगा, ठीक है। That is it. वैसे मैंने आपके कमेंट्स में ये आंसर दिया भी हुआ है, पढ़िएगा जरूर। आलोक खुशवाहा पूछ रहे हैं कि safety measures to deal with IP spoofing, ठीक है। कई प्रकार की स्पूफिंग होती है, इंटरनेट आईपी स्पूफिंग होती है, वेब स्पूफिंग होती है, ईमेल स्पूफिंग भी होती है, website spoofing, email spoofing, phone spoofing. Phone spoofing का क्या मतलब? आपके पास फोन आया, आपने देखा कि ऊपर लिखा हुआ है दोस्त का फोन नंबर, फोन उठाया तो कोई बाहर से कोई और बात कर रहा है, मतलब कि कॉलर आईडी ही स्पूफ कर ली। इससे सेफ्टी मेजर्स क्या है? आलोक जी, इसमें वैसे बहुत ही कॉमन वाले अगर आप देखेंगे तो बात सही है कि एक एंटीवायरस अच्छी तरह से यूज करना, थोड़ा सा अवेयर रहना, विजिलेंट रहना इन जनरल, जो कंपनी के जो इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं कॉर्पोरेट, क्योंकि इन जनरल जो आईपी स्पूफिंग होती है वो यूजुअली कॉर्पोरेट के अगेंस्ट होगी, आपको आपके अगेंस्ट जैसे इंडिविजुअल यूजर्स होते हैं उनके against in general IP spoofing करने का कोई फायदा नहीं होता है, कोई यूज भी नहीं होता है। तो जो फायरवॉल्स का जो प्रयोग किया जाता है, जो इन इन और आउट डेटा है, जो अंदर आ रहा है और जो बाहर जा रहा है, उसको पूरी की पूरी तरीके से फायरवॉल्स के द्वारा ढंग से चेक करना, यही सब कुछ जनरल मेजर्स होते हैं आईपी स्पूफिंग के against. But primarily speaking it comes to the individual. अगर आप विजिलेंट हैं तो ये आपको हेल्प करेगा। दो वी विल, मैं इसके लिए पूरी आपको एक लिस्ट बनाकर डेफिनेटली नेक्स्ट वीडियो में आई टेल यू कि हाँ ये भाई ये पांच एग्जैक्टली मेजर्स हैं जिनसे ये आईपी स्पूफिंग से बचा जा सकता है। क्लास स्टार्ट करने से पहले एक और काम बच गया, ठीक है। Cybersecurity और Cyberterrorism थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है, तो मैं आपको एक बार दिखा देता हूं कि Cybersecurity और Cyberterrorism का पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्या है। कल हमने जो क्लास की थी उसमें हमने पढ़ा था Cyberterrorism. पहले एक Cyberterrorism की डेफिनेशन याद रखना, ठीक है। क्या क्या करेंगे हम, Cyberterrorism की डेफिनेशन याद करेंगे पूरी की पूरी। क्राइम कौन सा होता है, अपराध कौन सा होता है, वॉरफेयर क्या है, इन सब के बीच में जो जो डिफरेंस है कॉन्टेक्स्ट को अंडरस्टैंड करेंगे और एक डेफिनेशन याद होनी चाहिए। अगर मैंने पूछ लिया या आपसे एग्जामिनर ने पूछ लिया Cyberterrorism क्या होता है, you should be able to write 20 words, ठीक है। उसके बाद कल का जो फोकस था हमारा, हमने टाइप्स और जो नेम्स ऑफ थ्रेट्स है उसके ऊपर फोकस किया था।
Spoofing, denial of services, phishing, vishing, whaling, ये जो शब्द वर्ड है ये आपको इसलिए करने हैं क्योंकि एमसीक्यूज में जब पूछे जाएंगे तो यही काम आएंगे। ये आपको ऐसे टाइप क्वेश्चंस में नहीं आएंगे, लेकिन जो टीयर वन एग्जाम है जहां पे एमसीक्यूज का ज़्यादा प्रचलन है उसमें जरूर काम आएंगे। फिशिंग क्या होती है, वॉइसिंग क्या होती है, इस प्रकार से एचटीटीपी क्या होता है, प्रोटोकॉल्स कौन-कौन से होते हैं, अनियन क्या होता है, डॉट अनियन वेबसाइट्स कौन सी होती है, टॉर क्या होता है, ये जो क्वेश्चंस होते हैं ये उस पर आएंगे। इसके साथ साथ एक टॉपिक था बिटकॉइन का और डार्क वेब का। बिटकॉइन बेसिकली रिप्रेजेंट करता है क्रिप्टो करेंसी का। ऐसी कई सौ क्रिप्टो करेंसियां हैं, जैसे विश्व में बहुत सारी करेंसीज हैं, कोई डॉलर है, पाउंड है, फ्रैंक है, रुपीज है, दिनार है, उसी प्रकार से क्रिप्टो करेंसीज भी बहुत सारी हैं। बिटकॉइन सबसे ज्यादा पॉपुलर है। अगर बिटकॉइन के अलावा आप देखेंगे तो एक इथीरियम नाम की भी एक होती है जो सेकंड मोस्ट पॉपुलर है, दूसरी रिपल भी होती है। ये सब क्रिप्टो करेंसीज के नाम है। आप समझ लीजिए कि बिटकॉइन क्रिप्टो करेंसी का डॉलर माना जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट करेंसी है, ठीक है। फिर इथीरियम, रिपल और भी कई सारी है, तो वो दो तीन आप नाम समझिएगा। वो हमने इसलिए पढ़ा था क्योंकि जनरली जो साइबर टेररिस्ट और साइबर क्रिमिनल्स होते हैं वो जो करेंसी का प्रयोग करते हैं वो एक टाइप की क्रिप्टो करेंसी होती है, ठीक है। और वो जनरली वेब जो यूज करते हैं वो डार्क वेब या डीप वेब के नाम से जाना जाता है। दिस इज इट। ये हमारा कल का लेक्चर था। आज का जो हमारा फोकस होगा वो होगा Cybersecurity के ऊपर, ठीक है। Cybersecurity के ऊपर हमारा सबसे पहले फोकस होगा उसको डिफाइन करने का। इसमें कीवर्ड आता है critical infrastructure and critical information infrastructure. ये क्या चीज है? साइबर अटैक जो होते हैं जब इंडिविजुअल के अगेंस्ट है तो वो तो क्रिमिनल है, और इंडिविजुअल के अगेंस्ट हमेशा सिर्फ दो पर्पस से हो सकते हैं, या तो आपका कुछ डेटा हैक करने के लिए या फिर आपसे कुछ फाइनेंशियल फ्रॉड करने के लिए। इसके अलावा कोई और अटैक नहीं होगा। जब देश के अगेंस्ट टेररिस्ट या वॉरफेयर वाली एक्टिविटी में होता है तो देश के क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर या क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर पर अटैक किया जाएगा ताकि नुकसान बड़ा हो सके। क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होता है हम ये पढ़ेंगे। उसके बाद दो और चीजें बचती है कि Cybersecurity के लिए क्या मॉडल अपनाना चाहिए और क्या-क्या स्टेप्स होते हैं, जो कि एक जॉनरिक है, यानी कि कोई भी आपको ऐसे लिखने के काम आ जाएंगे वो सारे के सारे स्टेप्स। एंड उसके बाद एक इंपॉर्टेंट वाला जिससे नंबर आते हैं कि गवर्नमेंट ने, भारत सरकार ने कौन से स्टेप्स लिए हैं Cybersecurity के लिए, ठीक है। ये जो दोनों के दोनों टॉपिक है इसको इस प्रकार से, ये दोनों के दोनों लेक्चर है, ये लेक्चर नंबर नाइन है और ये लेक्चर नंबर टेन है। This will give you an overall idea कि हम कैसे कैसे आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं आज की क्लास पर, ठीक है। And the first thing which I always tell you, fifty percent of the examination is definition. जो शब्द आपके एग्जाम में आए, जो शब्द आपकी बुक में हो, अगर डेफिनेशन याद है तो समझ लो तुमने आंसर पूरा का पूरा याद कर लिया है। There is nothing much to it. बाकी सब कुछ आ, बस प्रैक्टिस से आ जाता है। डेफिनेशन थोड़ा याद करने में मेहनत करनी पड़ती है। साइबर स्पेस क्या होता है, और हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, is the connected internet ecosystem, याद रखिए, ठीक है। अब क्या हो गया है कि सारे के सारे सेक्टर्स जो हैं इंटरकनेक्टेड है, एक्सपोजर पॉइंट बहुत बढ़ गए हैं और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एसेट हो गया है। क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होता है ये आपके सामने इस समय स्क्रीन पर दिखा हुआ, आप खुद भी, वैसे ये अंदाजे की बात है, जिस चीज से, जिस चीज में गड़बड़ होने से पूरा का पूरा काम टूट बिगड़ सकता है उसको क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर कहते हैं। भाई सपोज कीजिए टेलीकम्युनिकेशन का सिस्टम टूट गया तो कंप्लीटली डिजास्टर ही हो जाएगा। तो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर कोई नई चीज नहीं है, ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर जो देश की सिक्योरिटी और इकोनॉमी के लिए बहुत ही क्रिटिकल है। सिंपल बात, क्रिटिकल यहां पर यह नहीं है कि क्रिटिसिज्म करना है, इसका मतलब है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये मत सोचना कि क्रिटिकल है सर, ये तो मतलब बहुत ही गलत चीज है, क्या हम इसका क्रिटिसिज्म कर सकते हैं? नहीं नहीं, क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर अर्थात सबसे महत्वपूर्ण इंफ्रास्ट्रक्चर जो होता है, ठीक है। अब क्योंकि ये जो साइबर इंट्रूजन है, अटैक है, बहुत ही रिसेंट टाइम में बढ़ गए हैं, इससे जो पर्सनल और जो बिजनेस इंफॉर्मेशन है वो कई बार लीक भी हुई है, और ये केसेस आपने पढ़े हैं। रिसेंटली आई थिंक कल हम क्रिटिकल कल हम Cybersecurity और Cyberterrorism पर एक एक्टिव क्लास कर रहे थे। आपने रात को सुना होगा निधि राजदान के बारे में। निधि राजदान का बहुत ही वियर्ड केस हुआ है, एंड थिंक अबाउट इट कि निधि राजदान 21 साल से वो एनडीटीवी की जर्नलिस्ट है। निधि राजदान, निधि राजदान ने जून में ट्विटर पे कहा कि वो एनडीटीवी की जर्नलिज्म की जॉब छोड़कर हार्वर्ड जा रही है जर्नलिज्म के असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में ज्वाइन करने के लिए। उनका जो ट्विटर बायो था उस पर बेसिकली पिछले छह महीनों से लिखा हुआ था कि वो हार्वर्ड की असिस्टेंट प्रोफेसर है। कल उन्होंने ट्वीट कर कर ये बताया कि ये जो था ये एक फिशिंग फ्रॉड था, मतलब कि फिशिंग स्कैम था। उनको हार्वर्ड ने ऐसी कोई जॉब नहीं ऑफर की है। हार्वर्ड में जर्नलिज्म नाम, जर्नलिज्म का जो कोर्स ये पढ़ाने जाती है, ऐसा कोर्स एग्जिस्ट ही नहीं करता है। अब आप सोच के देखिए, देश के बहुत ही रिस्पेक्टेड निधि राजदान बहुत ही रिस्पेक्टेड जर्नलिस्ट है, सारे के सारे रिसोर्सेज हैं, वो भी पिछले छह महीने से, लगातार छह महीने से, इंडीड अगर जून में उन्होंने डिक्लेयर किया तो हो सकता है एक दो महीने पहले से भी होगा, तो पिछले दस महीनों से वो फिशिंग अटैक का एक विक्टिम बनी जा रही थी। उनके पास लिंक आते थे जिनको फ्रॉड था, जो स्कैम्ड लिंक थे, और वो उन पर क्लिक कर रही थी और वो शायद अपनी पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन उस पर दी जा रही थी, मोस्ट प्रोबेबली फाइनेंशियल भी, मोस्ट प्रोबेबली पर्सनल भी, क्योंकि अगर हार्वर्ड से अगर कोई ऑफर आ रहे हैं तो वो सारी इंफॉर्मेशन और डॉक्यूमेंट्स भी मांगेंगे, and all those documents, all those information must have been gone और उनको छह महीने तक ये पता ही नहीं चला कि जो उनको हार्वर्ड से जॉब ऑफर आया है वो भी नकली है। And this is when that person is basically one of the most respected journalist of the Indian news channels. उनके पास भी रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं थे और वो फिशिंग स्कैम का था। तो आप देखें कि Cybersecurity कितनी इंपॉर्टेंट चीज है। जो लोग पढ़े लिखे हैं और जो लोग के पास सारे के सारे रिसोर्सेज हैं, मतलब वो तो रोज इसी काम में लगे रहते हैं, उसके बावजूद भी वो इस में धोखा खा जाते हैं, इस स्कैम में फंस जाते हैं। तो सोचिए कि जो जनरल जो लोग हैं, जो इन चीज़ों के बारे में नहीं जानते, उनके साथ कैसा हो सकता है। Cybersecurity, हमारा जो साइबर स्पेस होता है, क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, उसको अटैक से, डैमेज से, मिसयूज से और इकोनॉमिक एस्पियोनाज से बचाने के लिए है। ये बड़े सारे से हैं, इस पर कोई बात नहीं, मैं आगे और भी दिखाऊंगा इसको कौन कौन से क्रिटिकल होते हैं, दस याद करेंगे। यहां पर आप एग्जाम्पल देखेंगे, मैं दिखाना चाहता हूं कि कुछ 2017 में कई सारे से अटैक हुए थे and it has been regularly happening. India विश्व के टॉप फाइव देशों में है जहां पर अटैक्स हो रहे हैं, साइबर अटैक्स, हाईएस्ट अटैक्स होते हैं हमारे यहां पर, ठीक है। एक तो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है, जुलाई 2016 में क्या हुआ, एक फिशिंग ईमेल की वजह से, एक फिशिंग ईमेल जैसा कि मैंने आपको कल बताया था, ऐसे बड़े सारे से ईमेल भेजे जाते हैं जिन पर फ्रॉड लिंक होता है, उस पर क्लिक कर देते हैं तो कोई ना कोई इंफॉर्मेशन अपलोड हो जाती है हैकर के पास। वो फिशिंग ईमेल कई हैकर ने कई सारे से इस प्रकार का सेंसिटिव डेटा एक्सेस कर लिया कि यूनियन बैंक ऑफ इंडिया से 171 मिलियन डॉलर फ्रॉड करके निकाल लिए। दो उनको बहुत जल्दी टाइम पे पता चल गया, तो उसमें से काफी सारा पैसा अप्रॉक्सीमेटली अप्रॉक्सीमेटली 125 मिलियन डॉलर वापस भी रिकवर हो गए थे। सोचिए सिर्फ फिशिंग अटैक, सिर्फ यूनियन बैंक एम्प्लॉय का ईमेल आईडी मिल गया और उनके ऊपर स्कैम करने वाले ईमेल भेज दिए, वहां पर किसी ने क्लिक कर दिया और बहुत इंपॉर्टेंट सेंसिटिव डेटा और क्रीडेंशियल। वानाक्राई रैंसमवेयर, ये मैंने आपको कल बताया ही था। रैंसमवेयर, आपके कंप्यूटर पे आपने लिंक क्लिक किया और एक फिरौती वाला सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो गया, सारे के सारे डेटा को उसने बंदी बना लिया, क्लोज कर लिया, एनक्रिप्ट कर लिया, और जब तक पैसे नहीं देंगे या तो वो डेटा लूज होगा या फिर वो डेटा कभी नहीं मिलेगा। भारत में भी हुआ था, आंध्र प्रदेश पुलिस और वेस्ट बंगाल की कुछ स्टेट यूटिलिटीज पर यह अटैक हुआ था। Data theft at Zomato, private कब, अब देखिए आप किस प्रकार से मैंने ये स्पेसिफिकली देखिए, जो वानाक्राई रैंसमवेयर है पुलिस के ऊपर, यूटिलिटीज के ऊपर, पब्लिक सर्विसेज की, ये बैंकिंग, ये फाइनेंशियल वाला हो गया। यहां पर जोमेटो यानी जो प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, कॉर्पोरेट्स हैं, उनके ऊपर भी अटैक हो रहा है। सबके ईमेल आईडी जो भी जोमेटो पे है उनके पासवर्ड 17 मिलियन यूजर्स के 1.7 करोड़ के हैकर्स ने बेसिकली क्या कहते हैं डाल के उसको डार्क वेब पर डाल दिया, यानी कोई भी जाकर डार्क वेब पर उसको खरीद सकता था उस पूरे के पूरे डेटा को। सिमिलरली पेटिया रैंसमवेयर, एक और रैंसमवेयर के बारे में बताया था आपको मैंने, पेटिया, ये रैंसमवेयर भी इंडिया में भी अटैक मिला था, जहां पर जवाहरलाल नेहरू पोर्ट जो है मुंबई में, वहां पर डेनिश फर्म के मॉलर मयर्स्क, उस कंपनी का नाम है, नाम याद करना मुश्किल होगा बट रहने दीजिएगा, बट ये समझ लीजिएगा कि ये बेसिकली शिपिंग कंपनी के ऊपर अटैक हुए थे रैंसमवेयर में। ये कुछ अटैक्स हैं, इनको याद कर लीजिएगा। अब देखिए जो मेजर अटैक्स है क्यों होते हैं, सबसे पहले तो होते हैं phishing and social engineering. Social engineering क्या होती है? फेसबुक पे बात कर लिया नकली कुछ बन के और उसके बाद किसी प्रकार की इंफॉर्मेशन मान, मान, मांग ली, फोन कर कर बोल दिया कि मैं बैंक से बात कर रहा हूं, आप अपना ओटीपी भेजिए, मतलब सोशल इंजीनियरिंग जिसमें इंसान का थोड़ा सा स्कैम टाइप का, कुछ फ्रॉड टाइप का इंक्लूडेड होता है। फिशिंग सबसे ज्यादा इसकी वजह से होते हैं। फिर मॉलवेयर, यानी कुछ लिंक क्लिक करेंगे और कोई ऐसा सॉफ्टवेयर जो कि गलत, मतलब बैड सॉफ्टवेयर है, वो डाउनलोड हो गया। Spear phishing is again phishing का ही वही कॉन्सेप्ट है। फिशिंग का मतलब होता है जब 10 लाख ईमेल, 1 लाख ईमेल बल्क में जब ईमेल भेजा जाए। स्पीयर फिशिंग होता है जब टारगेटेड ईमेल भेजा जाए, आपने एक ही आदमी के ऊपर ईमेल भेजा है और रेगुलरली ना एक एक ईमेल भेज रहे हैं स्कैम करने के लिए, क्योंकि आपका कोई और अंदाजा नहीं, आपको कोई और दूसरी जगह पे अटैक करना है। देखो फिशिंग का तो मतलब होता है कि सबको भेज दो, जिसका भी डेटा आएगा उससे पैसे चुरा लेंगे, ठीक है। लेकिन स्पीयर फिशिंग किस लिए होती है? भाला लेके फिशिंग, कि सिर्फ उसको ही पकड़ना है, एक ही आदमी को, राइट। कोई टारगेटेड आदमी है, जैसे सपोज कीजिए आप किसी बड़े कॉर्पोरेट के एग्जीक्यूटिव हैं, तो अगर सिर्फ उस पर ही अटैक करना है तो मल्टीपल ईमेल भेजने का कोई फायदा नहीं है, उसको कहा जाता है स्पीयर फिशिंग। सेम चीज है, कनेक्टेड है। Denial of services, denial of services का क्या मतलब होता है? हर एक वेबसाइट जो होती है वो एक लिमिटेड नंबर ऑफ यूजर्स को एक टाइम में हैंडल कर सकती है। सपोज कीजिए एक वेबसाइट है जिस पर हजार यूजर्स, उसके सर्वर पर हजार यूजर्स ही आ सकते हैं। अब वहां पर वो सॉफ्टवेयर के द्वारा उसकी वेबसाइट पर भेज देते हैं दस हजार यूजर्स, तो उससे डिनायल ऑफ सर्विस हो जाता है कि वेबसाइट डाउन हो जाती है, क्रैश हो जाती है, तो जो लोग एक्चुअली में एक्सेस करना चाहते हैं उनको एक्सेस नहीं हो पाती है। आउट ऑफ डेट सॉफ्टवेयर और रैंसमवेयर, आज भी गवर्नमेंट ऑफिसर्स, गवर्नमेंट ऑफिसेज में इस प्रकार के कंप्यूटर हैं जिन पर विंडोज 98, विंडोज 95 चल रहा है। वो सॉफ्टवेयर जो कि कंप्लीटली आउटडेट हो चुका है, 20 साल 15 साल पुराना, आज तक अपडेट नहीं हुआ। उनमें सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी होती है। ये जनरल आइडिया आपको दे देगा कि ये चार पांच चीजें जो हैं ये बेसिकली ज्यादातर साइबर डिसरप्शंस का रीजन बनती है। इंटरनेशनली भी देख लीजिए, इंटरनेशनली हो क्या क्या रहा है। पहले तो जो साइबर क्रिमिनल है, पर्सनल डेटा चुराने की कोशिश करते हैं, सप्लाई चेन पर आता है, organised hacker use advanced persistent threat attacks to steal the confidential data of official national defence and business. Advanced persistent threat, क्या वर्ड है ये? एडवांस परसिस्टेंट थ्रेट, कि सबसे पहले तो सबसे एडवांस्ड तरीके यूज करते हैं हैकिंग के, परसिस्टेंट लगे रहते हैं, आज ईमेल आपने क्लिक नहीं किया तो कल दोबारा करेंगे, दोबारा चार पाँच छः दो हफ्ते हो गए, आपके पास मैसेज आया जा रहा है लिंक के साथ कि प्राइस जीत गए हैं दो लाख, प्राइस जीत गए हैं दो लाख। एक दिन आप सोचते हैं कि भाई आज तो दो लाख रुपए इकट्ठे लूंगा ही। परसिस्टेंट है। आपको भी जैसे एग्जाम कैसे क्लियर होता है, परसिवरेंस से। अगर परसिस्टेंट रहोगे, लगे रहोगे, हार नहीं मानोगे तो एग्जाम भी क्लियर होगा। सिमिलरली अटैकर का भी मोडस ऑपरेंडी, ठीक है। हाँ, क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर ये बेसिकली मेन फोकस बन गया है। इंडीड हमने जो डिस्कस किया था साइबर क्राइम और Cyberterrorism में फर्क क्या है। Cyberterrorism वही है जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर अटैक करता है, वरना तो साइबर अपराध है जिन्हें पैसे चुराने होते हैं जनरली, यही फर्क है, ठीक है। स्क्रीन से ज्यादा मत लीजिएगा, कुछ समझने की कोशिश नहीं, परंतु बस ये वर्ड बताने के लिए मैंने आपको बताया है। Crypto locker, crypto wall, Tesla crypt, WannaCry. Again चारों के चारों उन्हीं रैंसमवेयर के नाम हैं जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं कि क्या है। जैसे क्रिप्टो क्यों बताया है, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी से कंफ्यूज ना हो जाए, राइट। बिटकॉइन एक क्रिप्टो करेंसी है, सो अगर आप एमसीक्यू में आएगा so you might get confused, but crypto wall भी एक प्रकार का रैंसमवेयर था, 18 मिलियन डॉलर चुरा लिए गए थे। टेस्ला क्रिप्ट थोड़े कम थे, सिर्फ एक सौ तिरसठ विक्टिम्स के ऊपर अटैक किया था। वाना क्राई दो लाख से भी ज्यादा सिस्टम्स को अफेक्ट किया था, इसीलिए कल इसको डिटेल में डिस्कस किया था। दो बिलियन डॉलर चुरा लिए थे इन्होंने। क्रिप्टो लॉकर ढाई लाख से ज्यादा सिस्टम, तीन मिलियन डॉलर भी कमा गए थे। तो मतलब प्रॉब्लम तो बहुत ज्यादा है रैंसमवेयर की इनकी सबकी। Cyber criminal, terrorist, espionage, hacktivist, ये मैंने आपको बताया था कि क्रिमिनल्स और टेररिस्ट में क्या फर्क है, वो सरल आसानी से समझ सकते हैं। जो बैंक, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस या प्राइवेट डेटा के ऊपर फोकस कर रहे हैं वो तो साइबर अपराधी माना जाएगा। हाँ, जो क्रिटिकल एसेट्स, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर, उनके ऊपर अटैक करेंगे उन्हें आतंकवादी का नाम दे दिया जाएगा। एस्पियोनाज और हैक्टिविस्ट दो नए वर्ड हैं, इनके बारे में भी देखते हैं। देखो एस्पियोनाज क्या होता है, जैसे रियल लाइफ में स्पाई होते हैं ना, उसी प्रकार से साइबर एस्पियोनाज होता है। भाई सारा का सारा जो डेटा है किसी भी कंपनी का या किसी भी गवर्नमेंट का, कंप्यूटर्स में बेस्ड है, कंप्यूटर में छुपा हुआ है, तो कोई ऐसा तरीका जिससे उस कंप्यूटर का एक्सेस मिल जाए तो आपको सारा का सारा डेटा मिल जाएगा। आप भी सोच रहे हैं कि अगर उसका किसी दिन व्हाट्सएप मिल जाए और थोड़ा टाइम मिल जाए दो तीन घंटे चेक करने का, तो सारे मैसेज पढ़ लूंगा कि किससे कौन-कौन सी बात कर रही है। एस्पियोनाज ये इलीगल होता है, इमोरल भी होता है। यही काम इलीगल और इमोरल काम साइबर एस्पियोनाज करते हैं, जो कि ऐसे कुछ स्टेल्थ वाले मॉलवेयर प्रयोग करते हैं जिससे कॉर्पोरेट और मिलिट्री डेटा सर्विस सर्वर्स को पेनिट्रेट करके उनके जो फ्यूचर प्लान्स है, जो इंटेलिजेंस हैं, उनको निकालने की कोशिश की जाती है। पाकिस्तान और चाइना इंडियन मिलिट्री पर रोज कोशिश करते रहते हैं ऐसी। हैक्टिविस्ट ये ग्रुप का नाम है, अनोनिमस। अनोनिमस यहां पर शब्द नहीं है, अनोनिमस एक ग्रुप का नाम है।
अगेन अनोनिमस जिस ग्रुप का नाम है इसका मतलब है कि उसकी आइडेंटिटी नहीं पता चलती है। अनोनिमस का मतलब कि आइडेंटिटी नहीं पता, अनोनिमस क्या आइडेंटिटी है हमें नहीं पता। एक ग्रुप है जो कई बार पॉलिटिकल एजेंडा अपना सेट करते हैं, कई बार hacktivist, hacker plus activist, right, किस दो शब्दों से बना हुआ है, हैकर्स प्लस एक्टिविस्ट्स। कल शायद क्लास जब प्रीमियर हो रही थी तो कुछ कमेंट्स में पूछ रहे थे कि सर क्या हैक्टिविस्ट जो होते हैं वो लीगल होते हैं? कई जगहों पर होते हैं, कई जगहों पर नहीं होते हैं, ठीक है, depends on the context to context. कई बार वो ऐसा काम कर देते हैं जो कि कंप्लीटली इलीगल होता है, ग्रे एरिया है। कुछ हैक्टिविस्ट अच्छे हैं, कुछ हैक्टिविस्ट लिटरली इलीगल भी है, ठीक है, उस प्रकार से ये थोड़ा सा आपको समझाएगा कि बेसिकली काम क्या है। साइबर स्पेस और फिजिकल स्पेस ना एक्चुअली में इंटर रिलेटेड हो चुका है, ठीक है। तो जो फिजिकल, एक तो ये देखिए पहले ऊपर वाली जो स्लाइड है ये है क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर या की रिसोर्सेज, यही क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है। Agricultural and food, energy, transportation, भाई मेट्रो का पूरा का पूरा सिस्टम कंप्यूटराइज्ड है, केमिकल इंडस्ट्री। अच्छा, अब याद रखिएगा कि इस क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में हम स्पेसिफिकली उस क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं जो कि साइबर स्पेस से एसोसिएटेड है। अगर मेट्रो का कंप्यूटर्स बंद हो जाए तो जरूरी नहीं है बस का बंद होगा, क्योंकि बसेस जनरली वो तो पहले से चल रही है ना, इंटरनेट से पहले से, वो इंटरनेट से कनेक्टेड नहीं है। पर मोर और मोर इवन जो बसेस का भी जो सिस्टम है उसको भी कंप्यूटराइज किया जा रहा है, उनका टाइमिंग्स, उनका रूट, उनका जीपीएस। बट हाँ, आप समझ सकते हैं कि again related to cyber space. Postal and shipping critical है ये। देखिए, आप देखिए इनमें से जो भी चीज एक बार खत्म हो जाएगी उसके बाद पूरा का पूरा उस दिन जलजला आ जाएगा। ये सारी की सारी जो चीजें हैं इनके फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर से देखिए, अब बैंकिंग है भाई, कहीं ना कहीं, अब जैसे पब्लिक हेल्थ है तो कहीं ना कहीं तो हॉस्पिटल होगा ना एक फिजिकल, उसी तरीके से बैंकिंग और फाइनेंस है तो उनके कहीं फिजिकल ऑफिसेज भी तो होंगे, सर्वर भी तो होंगे। टेलीकम्युनिकेशन है, टेलीकम्युनिकेशन का एक फिजिकल होता है, टावर लगा हुआ है, जो वायर लगी हुई है, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, ठीक है। की एसेट अर्थात nuclear power plant, government facilities, dams हैं। उसी तरीके से केमिकल इंडस्ट्री के chemical plant, postal and shipping की जो फिजिकल डिलीवरी साइट्स है। मतलब कि कहने का मतलब है कि जो की इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उसकी एक फिजिकल लोकेशन जरूर होती है, no doubts about it, nothing new, होता ही है। अब जो ये फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, ये सारा का सारा फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, आजकल उस फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर एक साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर भी एग्जिस्ट करता है, जिसमें domain name, web hosting, security, information services, server होते हैं, कंप्यूटर्स होते हैं, डेटा होता है, नेटवर्किंग इक्विपमेंट होते हैं, human resources, financial system, software जो होता है, और फाइनेंशियल सिस्टम का भी तो सॉफ्टवेयर होता है, कंट्रोल सिस्टम, ये जो सारी की सारी चीजें हैं ये है साइबर एसेट्स। तो critical sector उनका फिजिकल लोकेशन और उस फिजिकल लोकेशन में जो साइबर एसेट है, जो कि टेक्निकली एक फिजिकल ऑब्जेक्ट होती है, परंतु उसके अंदर साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर होता है। भाई क्रिटिकल इंफ्रा क्रिटिकल सेक्टर क्या हुआ? पब्लिक हेल्थ, ठीक है। लेकिन पब्लिक हेल्थ कोई पकड़, हाथ से तो नहीं पकड़ सकते। पब्लिक हेल्थ कहां पर होगी? अलग अलग हॉस्पिटल्स में। सेकंड हो गया physical location of that critical infrastructure, hospital. अच्छा, अब हॉस्पिटल में क्या? हॉस्पिटल में कहीं ना कहीं पर उनका साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर भी होगा, राइट। कहीं ना कहीं सर्वर होगा, कहीं ना कहीं एक सॉफ्टवेयर का एक्सेस होगा, इंफॉर्मेशन होगा, डेटा होगा, कौन पेशेंट आ रहा है, कौन जा रहा है, डायग्नोसिस होगा, एक्सरे जो होते हैं वो कंप्यूटर्स के द्वारा होता है, एमआरआई जो सब कुछ होता है कंप्यूटराइजेशन का होता है, इस प्रकार से। तो अगर तीनों चीजों को कनेक्ट किया जाए तो एक होलिस्टिकली, होलिस्टिक सा क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर का साइबर स्पेस के साथ एक इंटरफेस बन गया है, इंटरकनेक्टेड चीजें हो गई है। टेलीकम्युनिकेशन है, आप टेलीकम्युनिकेशन पे आप दूसरे से फोन पर बात कर रहे हैं, लेकिन टेलीकम्युनिकेशन को हाथ में तो नहीं पकड़ सकते। आप देखेंगे कि फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, कहां टावर है, केबल फाइबर्स है, राइट। अब एक तरीका है कि केबल फाइबर्स को काट दिया जाए, तो यानी कि फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर अटैक कर दिया किसी ने, ये ट्रेडिशनल आतंकवादी करते हैं, ठीक है, एक किया हुआ। अब जो ये ट्रेडिशनल इंफ्रास्ट्रक्चर है टेलीकम्युनिकेशन का, इसके साथ साथ एक साइबर इंफ्रास्ट्रक्चर भी होगा टेलीकम्युनिकेशन का, क्योंकि ये सारी की सारी चीजें सॉफ्टवेयर से राउट हो रही हैं। आप जब फोन करते हैं, आपका फोन जो होता है वो सबसे पहले सबसे रीसेट जो सबसे पास में जो टावर होता है उसके पास जाता है, उस टावर से फिर वो दूसरे नंबर के ऊपर भेजा जाता है, उसके नियरेस्ट जो टावर होता है वहां पर वो जाके फिर फोन पर आता है। And this happens within two three seconds, lightning speed से होता है ये सब कुछ। ये सब किसी न किसी सॉफ्टवेयर के द्वारा कराया जा रहा है। अगर सीधा उस सॉफ्टवेयर पर अटैक किया जाए तो पूरा का पूरा टेलीकम्युनिकेशन सिस्टम ब्लैकआउट हो जाएगा। इंटरफेस बहुत ही ज्यादा डीप हो चुका है। Cybersecurity के लिए ये कुछ टेक्नोलॉजीज हैं, जैसे कि हमने साइबर थ्रेट पढ़ा था, उसी प्रकार से Cybersecurity के ये कीवर्ड्स हैं। And none of them has to be, मतलब इनको, क्योंकि हम टेक्निकल exam नहीं दे रहे हैं, जर्नलिस्टिक exam है, तो ज़्यादा समझने की जरूरत नहीं, बस एक बार नाम आपको पहचानने चाहिए कि किस किस प्रकार से। एक तो सिस्टम सिक्योरिटी टेक्नोलॉजी, यानी कि सपोज कीजिए कंप्यूटर है, उसका सिस्टम, उस, उसकी टेक्नोलॉजी, उसको कैसे सिक्योर किया जाए। फिर नेटवर्क सिक्योरिटी टेक्नोलॉजी, एक कंपनी में पचास कंप्यूटर है, उन सब एक नेटवर्क बना दिया है, उस नेटवर्क के अंदर सिक्योरिटी कैसे की जाए। वायरलेस नेटवर्क सिक्योरिटी टेक्नोलॉजी, आजकल सब वाईफाई यूज करते हैं, वाईफाई की सिक्योरिटी कैसे की जाए। और क्रिप्टोग्राफी, जो कि डेटा को सपोर्ट कर, डेटा को सेव करने के लिए होती है। आपकी जो व्हाट्सएप चैट है उसको कहते हैं क्रिप्टेड कम्युनिकेशन। कहने का क्या मतलब है?
आप जब व्हाट्सएप से एक मैसेज भेजते हैं, जैसे ही वो मैसेज आपके फोन से एंटर दबता है तो वो मैसेज एनक्रिप्ट हो जाता है एक कोड में, और जब तक वो कोड नहीं खोल सकता कोई, तब तक उस मैसेज को कोई नहीं नहीं पढ़ सकता है। वो कोड सिर्फ और सिर्फ आपने जिसको भेजा है उसके फोन पर है। तो यानी कि जो व्हाट्सएप का मैसेज है उसको सिर्फ दो लोग पढ़ सकते हैं दुनिया में, एक जिसने भेजा है, एक जिसने रिसीव किया है, क्योंकि दोनों के फोन में एक एनक्रिप्शन की है। यहां से भेजा गया तो डेटा हो गया एनक्रिप्ट, वहां पर पहुंचा, एनक्रिप्शन की से मैच किया, डेटा को कर दिया डिक्रिप्ट। बीच में ऐसी कोई सिचुएशन एग्जिस्ट नहीं करती है कि उस डेटा को एक्सेस कर लिया जाए। Same happens with the Telegram also, with the Signal also and the WhatsApp also. Example, जैसे आपने एक खत लिख के भेजा, अब खत पे कुछ भी लिख दिया, क्लोज कर दिया, अब आपने भेजा, कोई उसको लेके तो जाता ही है ना, कोई तो तरीका। जैसे यहाँ पे ये डेटा तरंगों से जाते हैं जो व्हाट्सएप मैसेजेस है, ब्रॉडबैंड से जाते हैं, वाईफाई से जाते हैं, फोन फोर जी से जाते हैं, पोस्टमैन लेके जाता है, लेकिन पोस्टमैन उसको खोल सकता है, एनक्रिप्टेड नहीं होता है वो, राइट, खोल सकता है। हो सकता है वापस भी अगर आपने ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड तरीके से बंद किया तो सोफिस्टिकेटेड तरीके से खोल के बंद कर देगा। व्हाट्सएप में बीच में किसी भी प्रकार का एक्सेस नहीं किया जा सकता क्योंकि हर मैसेज होता है एनक्रिप्टेड। ये सारे के सारे जो प्रोटोकॉल होते हैं ये होते हैं सिक्योर Cybersecurity के लिए, but this is something which the examiner will not ask. ये आपके एग्जामिनर पूछेंगे नहीं, तो इसलिए भूल दीजिए। ये पूछेंगे अगर आपको कभी बताना हो कि डिजिटल सिक्योरिटी के लिए मॉडल क्या है, तो पेपर लेंगे, बीच में बनाएंगे डिजिटल सिक्योरिटी। देखिए यहां पर एक एग्जाम्पल के तौर पर देखते हैं कैसे होगा ये। आपसे पूछा जाए डिजिटल सिक्योरिटी का क्या मॉडल दिया जाएगा, तो डिजिटल सिक्योरिटी का मॉडल देने के लिए डिजिटल सिक्योरिटी, और यहां पर देखिए एक जगह है डेटा और दूसरी जगह है पीपल, ठीक है। डेटा की कॉन्फिडेंशियलिटी, इंटीग्रिटी और अवेलेबिलिटी कि सबसे पहले तो कॉन्फिडेंशियल डेटा होना चाहिए। इंटीग्रिटी यानी कि इंटीग्रिटी का मतलब ये होता है कि आपने जो डेटा भेजा उसमें कुछ बदलाव ना हो जाए, जैसा भेजा है एग्जैक्टली वही होना चाहिए, ठीक है। और अवेलेबिलिटी, हर टाइम अवेलेबल भी होना चाहिए, वरना क्या फायदा हुआ। सी आई ए, तो यहां पर डेटा और तीन चीजें इसके अंदर, C I A, confidentiality, integrity और अवेलेबिलिटी डेटा की। यहां पर हो गए पीपल, यानी मैं और आप। पीपल में देखिए, पीपल की प्राइवेसी, सेफ्टी और रिलायबिलिटी। एनवायरनमेंट की रिलायबिलिटी का मतलब आप जब भी यूट्यूब खोलते हैं हमेशा यूट्यूब खुलता है ना, मतलब कि रिलायबल है। लेकिन कई वेबसाइट आपने देखी होगी, गवर्नमेंट वेबसाइट, फॉर्म भरते रहते हैं, फॉर्म भरा भरा ही नहीं जा रहा, यानी रिलायबल नहीं है। तो पी एस आर, प्राइवेटी, प्राइवेसी, सेफ्टी और रिलायबिलिटी। ऐसा एक डायग्राम बना दीजिए एग्जाम में, एसे में, एग्जामिनर को समझ जाएगा कि ये लड़का या ये लड़की प्रिपेयर करके आई है, इसे नंबर मिलते ही है, ठीक है। सिक्योरिटी के लिए, Cybersecurity पे अगर हमें 10 स्टेप, उसके बाद इसके नीचे कुछ आपको लिखना भी पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि सिर्फ डायग्राम से तो नंबर नहीं आते। ये लिखेंगे हम सबसे पहले, अब इनको याद कर लीजिए, बहुत सरल सरल चीजें हैं, आप आसानी से पढ़ भी लीजिएगा। सबसे पहले है नेटवर्क सिक्योरिटी। Cybersecurity की सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या हुई? नेटवर्क सिक्योरिटी। दूसरा हुआ मालवेयर प्रोटेक्शन। फिर उसके साथ साथ यहां पर आप आंसर लिखेंगे कि स्टेप्स क्या होते हैं नेटवर्क सिक्योरिटी सबसे पहले, और बहुत आसान है, मालवेयर प्रोटेक्शन। 10 बता देता हूं, अगर 3-4 भी याद रह गए तो सबके सब नंबर आ जाएंगे। मॉनिटरिंग, मॉनिटरिंग का क्या मतलब भाई, कॉन्स्टेंटली मॉनिटर होना चाहिए। इंफॉर्मेशन जो हमारा टेक्निकल या क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर हमेशा कहीं ना कहीं ह्यूमन चेक भी करते रहना चाहिए, कुछ बदलाव तो नहीं है, कोई चोरी करने की कोशिश तो नहीं कर रहा। फिर दोबारा से जैसे फिजिकल होता है वैसे ही साइबर काम करता है। जैसे फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में अगर आपको चोरी करनी है तो आपको एंटर करना पड़ेगा और बाहर जाना पड़ेगा, उसी तरीके से साइबर में भी होता है। अगर साइबर सर्वर पर, और ये दोनों चीजें आइडेंटिफाई हो जाती है, अगर साइबर सर्वर में जैसे कोई कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर भी है, सर्वर भी है, डेटा चुराना है, तो वहां पर जब एंट्री होगी किसी भी बाहर के सॉफ्टवेयर की या बाहर की एंटिटी की, वो पता चल जाएगा, आइडेंटिफाई हो जाएगा अगर गार्ड खड़ा हो तो। उसी प्रकार से तो मॉनिटर करते रहना चाहिए। इंसिडेंट मैनेजमेंट, इंसिडेंट मैनेजमेंट का ये मतलब है कि अगर कुछ हो गया है तो अब चीजों को मैनेज कैसे किया जाए। एजुकेशन एंड अवेयरनेस, ये सबसे ज्यादा जरूरी है, एजुकेशन और अवेयरनेस, क्योंकि भाई हमारे जो पेरेंट्स होते हैं वो कई बार ओटीपी स्कैम में कैसे फंस जाते हैं, अवेयरनेस नहीं है कि बैंक ओटीपी मांगता ही नहीं है कभी भी उस तरीके से, तो उसको बचाने के लिए वो अवेयरनेस के लिए जरूरी पड़ेगी। Home and mobile working, working, भाई कई बार क्या होता है कि दो कॉर्पोरेट वाले हैं, उनकी होम और मोबाइल वर्किंग कंप्लीटली वर्क के साथ करने लग जाते हैं, वो वर्क ईमेल भी होम मोबाइल पर करने लग जाते हैं, और कई बार सेंसिटिव डेटा कंपनी से बाहर ऑटोमेटिकली चला जाता है, तो उसके लिए पॉलिसीज अलग-अलग होनी चाहिए। सिक्योर कॉन्फ़िगरेशन, ये नॉर्मल चीजें हैं। रिमूवेबल मीडिया कंट्रोल्स जरूरी नहीं है याद करना। मैनेजिंग यूजर प्रिविलेजेस, ठीक है, और इंफॉर्मेशन रिस्क मैनेजमेंट रिजीम, अगर इंफॉर्मेशन रिस्क पे चली ही गई है तो अब उस चीज को मैनेज कैसे किया जाएगा। माइनर चीज है, don't worry about it, you don't have to learn it, सिर्फ बस दिमाग में एक दो बार हल्का फुल्का देखना है, ठीक है, वरना होता तो मैं इस पर काफी समय लगाता। Cybersecurity की हायरार्की देख लेते हैं। What is the cyber security of hierarchy in India, इस पर थोड़ा सा, थोड़ा सा टाइम लगाएंगे आप, ठीक है। रीजन क्या है कि हमारी जो Cybersecurity है is probably the most complex in the whole internal security. भाई आंतरिक सुरक्षा कौन देखता है? होम मिनिस्ट्री। एक्सटर्नल सुरक्षा कौन देखता है? Defence ministry. तो आसान रहता है, आसान चीजें समझना। Cybersecurity में बहुत सारी सी ऑर्गेनाइजेशन आती है। मेन जो ऑर्गेनाइजेशन है ministry of common info technology पे आएगा। दूसरा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। क्यों? क्योंकि आंतरिक सुरक्षा से संबंधित है। अब यहां पर जितने भी आप डिपार्टमेंट देख रहे हैं उन सबको जरूर ध्यान से नाम आपको पढ़ने पड़ेंगे क्योंकि सबकी शॉर्ट फॉर्म है। देखिए जैसे कि Indian computer emergency response team, CERT In, computer emergency response team, ये आपसे पूछा जा सकता है और यह भी पूछा जा सकता है कि भाई कौन से डिपार्टमेंट में आती है। Educational research network, ER net, ये सब के सब चीजें हमारी Cybersecurity से एसोसिएटेड है। बाकी चीजें आप नॉर्मल है, आपको वैसे ही पता चल जाएगा भाई नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल तो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस पे ही आती होगी, national technical research organisation NTRO, NCIIPC, national critical info infrastructure protection centre. हाँ, यहां पे अब देखो कितनी कमाल की बात आई है कि वैसे आंतरिक सुरक्षा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर आती है, परंतु हम पढ़ रहे हैं Cybersecurity से रिलेटेड, और Cybersecurity में आज मैं एक इंपॉर्टेंट चीज बताऊंगा कि critical info infrastructure protection, critical info infrastructure protection एक सेंटर बनाया गया है, लेकिन वो होम मिनिस्ट्री या मिनिस्ट्री ऑफ टेक्नोलॉजी की बजाय प्राइम मिनिस्टर ऑफिस हैंडल करते हैं। इसको फोकस कीजिए ध्यान पे, फोकस here, याद करना, ये रट्टा लगाओ इसका, ठीक है, जरूरी रहेगा। आ, बाकी नॉर्मल चीजें हैं, आपको पता रहेगा। डिजास्टर एनडीए में डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है, होम मिनिस्ट्री के अंडर आती है। इसीलिए जब कोरोना वायरस का जो डिजास्टर डिक्लेयर हुआ था तो उस पर यूजुअली अमित शाह या होम मिनिस्ट्री की तरफ से नोटिफिकेशंस आती थी। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स पर भी आप छोड़ सकते हैं, ज्यादा यहां पर नहीं है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की आपको तीनों चीजें पता है। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में भी आपको बहुत ज्यादा डिफिकल्टी नहीं होगी, आप समझ ही सकते हैं, ठीक है। यहां पे आइए, यहां थोड़ा काम की चीज है, इसमें दो तीन नामों को याद रखेंगे। Informatics centre, national informatics centre है NIC, national cyber security of India. अब नाम से तो ऐसा लगता है कि जैसे किसी मंत्रालय के अंदर है, परंतु एक एनजीओ है, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। Centre for development of advanced computing CDAC, ये भी मिनिस्ट्री ऑफ टेक्नोलॉजी में है। Standardisation testing and quality certification, national information board, ठीक है। तो इस दो जो पीपीटीज हैं, दो आपके सामने जो स्क्रीन है, इस पर दो चीजें हम लेंगे। सबसे पहले सबसे पहले लेंगे कि national critical info infrastructure protection centre है, वो हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंडर आता है, और दूसरा आता है नेशनल इंफॉर्मेशन बोर्ड। ये दोनों की दोनों चीजें जो कि ऐसा लगता है कि Cybersecurity से संबंधित हैं, ये दोनों आती है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के अंडर, ठीक है। होम मिनिस्ट्री वाली आपके सामने कॉमन है, वो सब आप आसानी से पहचान सकते हैं। नथिंग। इंटेलिजेंस ब्यूरो जिसका आप एग्जाम देने की कोशिश कर रहे हैं, वो ऑब्वियसली होम मंत्रालय के अंदर आता है। इसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर आता है नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, एसटीक्यूसी और सीडीए। बाकी छोड़ दीजिए, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में कोई काम की चीज नहीं है।
वो सब ऐसे ही है। और सर्ट इन और अर्नेट, दो चीजें इनके ऊपर फोकस करें, सर्ट इन और अर्नेट कहां पे आता है? मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। इसके बारे में अभी कुछ आए अखबार में तो थोड़ा सा रीड करके हमें पहचान के रखना है कि जो कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम है इंडिया की, ये क्या करती है, या एजुकेशनल रिसर्च नेटवर्क जो एरनेट है वो क्या कर रहे हैं। इनके बारे में जब भी न्यूज़पेपर में आएगा तो हम थोड़ा सा पढ़ के रखेंगे, ठीक है। एक बार क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर पहचानेंगे हम कि टोटल 10 टाइप के जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर कौन कौन से है, ताकि पहचानने में आसानी रहे। हावेवर वैसे ही आपके लिए ऑटोमेटिकली आसान है, ऐसी कोई चीज ही नहीं है जो आप नहीं पहचान पाओगे। क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर वो होते हैं, ऐसी फैसिलिटी, ऐसा सिस्टम जिसकी इनकैपेसिटी और डिस्ट्रक्शन होने से भारत की सिक्योरिटी, गवर्नेंस, इकोनॉमी और सोशल वेलबींग पर बड़ा खतरा पैदा हो जाए। और देखोगे तो ऑटोमेटिकली बता दोगे कि भाई फूड एंड ग्रोसरी बंद हो गई, एसेंशियल सर्विस है, अगर भोजन आने का इधर उधर सिस्टम खत्म हो गया तो गए काम से। बैंकिंग और फाइनेंस सब ऑनलाइन है, अचानक से पता चले आप बैंक ही एक्सेस नहीं कर पा रहे हो, ये भी खत्म। डिफेंस और नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड मुद्दे, स्वास्थ्य से मुद्दे, वाटर, इसके बिना तो 3 घंटे भी नहीं रहा जा सकता भाई। कम्युनिकेशन, सर इसके बिना तो 3 मिनट भी नहीं रहा जाता अब तो, है ना। ट्रांसपोर्ट बहुत ज्यादा जरूरी है। Education, research and innovation, space, कहते सर स्पेस की तो कोई जरूरत नहीं है, अगर भाई सब एक सेकंड में फेसबुक बंद हो जाएगा, यूट्यूब बंद हो जाएगा अगर स्पेस नहीं हो तो। और ये जो सारी चीजें हैं सब डेटा और क्लाउड में। और एनर्जी, कुछ साल पहले यूक्रेन में एक साइबर अटैक हुआ था जिसमें उन्होंने उनके पूरे के पूरे जो एनर्जी सेक्टर थे सारे के सारे सर्वर बंद कर डाले और पूरे के पूरे यूक्रेन में ब्लैकआउट हो गया, सारी लाइटें बंद, लाइट ही नहीं आई, इतना ऐसा ऐसा अटैक हो जाता है। एक मूवी है डाई हार्ड 4.0, वो मूवी डाई हार्ड 4.0 मूवी का नाम है, 2008 में रिलीज हुई थी शायद, एग्जैक्ट ईयर नहीं पता। अगर Cyberterrorism कैसे होगा या क्या कर सकते हैं Cyberterrorism में, अगर किसी को देखना है तो वो मूवी जरूर देखना। वो बिल्कुल एग्जैक्टली Cyberterrorism, मतलब वो वैसे तो वो एक्शन मूवी है तो उसके अंदर सब एग्जैगरेटेड है, एकदम बिल्कुल दबंग की तरह सब कुछ कुछ भी चला जा रहा है, बट एंटरटेनिंग है। बट वो है Cyberterrorism पर, पूरी की पूरी मूवी का पूरा मेन उद्देश्य Cyberterrorism है। तो अगर कोई समझना चाहता है और अभी भी इसमें कोई डिफिकल्टी आ रही है तो संडे को जब रिलैक्स करेंगे हम कल, डाई हार्ड 4.0 ब्रूस विलिस की एक मूवी है, हिंदी में भी होगी, वो देख लीजिएगा। सेम चीज को रिपीट करते हुए 10 क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर कौन कौन से हैं भाई? Information and communication technology, phone नहीं बंद होना चाहिए किसी भी तरीके से। फाइनेंस, बैंक में प्रॉब्लम हो गई तो बहुत बड़ी समस्या है। एसेंशियल सर्विसेज की manufacturing, food and agriculture, स्वास्थ्य से रिलेटेड संबंधी, ट्रांसपोर्टेशन, जहाज होती है। आप, आपको लग रहा है कि सिर्फ गाड़ी से ट्रांसपोर्ट या स्कूटर से, नहीं नहीं भाई, एयरप्लेन्स भी तो सिर्फ सॉफ्टवेयर के बेसिस पर उड़ते हैं। ट्रेन्स, मेट्रोज, रेल्स सबके सब बंद हो जाएंगे। पानी, ये तो बहुत ही ज्यादा अत्यधिक है। एनर्जी एंड यूटिलिटी, यूटिलिटी में ब्रॉडबैंड भी आ जाएगा आपका। सेफ्टी, ये न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन से रिलेटेड, डिफेंस से रिलेटेड चीजें हैं। और अब जानते हैं कि आपकी सारी की सारी जो गवर्नमेंट सर्विसेज है, आप बनाए, बनाने गए पासपोर्ट, आपका सारा का सारा डेटा चोरी हो गया, आधार फाइनल नहीं हो रहा। ये 10 क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर है जिनके ऊपर साइबर अटैक्स होने की संभावना होती है। गवर्नमेंट ने क्या-क्या स्टेप लिए हैं, चिंता मत करो, आज बहुत लंबा नहीं खींचूंगा। ये बहुत ही सरल चीज है और सिंपल सिंपल सा बस समझना है, क्योंकि ये आपको सिर्फ इसमें से एक स्टेप मैं आपसे मांगूंगा, ठीक है। आपसे एक बात भी पूछूंगा कि आपको जो करना है, परंतु सुनिए क्या क्या किया। सबसे पहले सरकार ने क्या किया, इन सब चीजों से बचाने के लिए एक national policy on cyber security लेकर आए हैं, ठीक है, 2013 में आई है। तो cyber security policy first step लिया। दूसरा, national critical information infrastructure protection centre बनाया गया है ताकि जो ये क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है इनके चारों तरफ एक फुल प्रूफ फायरवॉल, फायरवॉल यानी कि एक ऐसा जिससे मॉलवेयर और जिससे वायरस या जो कंप्यूटर वॉर्म्स होते हैं वो अंदर आ ही ना पाए। और ये किसके अंदर है? एक multi agency national cyber coordination centre भी बनाया गया है जो कि साइबर थ्रेट्स को असेस करता है, देखते हैं कि भाई कौन-कौन इस पे अटैक करने की कोशिश करेगा, कैसे करेंगे, और उनके बीच में कोऑर्डिनेट करता है। National cyber coordination centre, a centre of excellence in cryptology, science of encrypting data, Indian Institute of Statistics in Kolkata में बनाया गया है। एमसीक्यू की नजर से देखिएगा इसको, ठीक है। वैसे कभी कहीं लिखने के ऐसे वैसे में कोई काम नहीं है इनका, बट एमसीक्यू की नजर से, ठीक है। हर एक गवर-, स्टेट गवर्नमेंट के पास एक साइबर क्राइसिस मैनेजमेंट प्लान भी पहले ही पुट कर दिया गया है। भाई हमारे पास एक डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान तो है ही, डिजास्टर मैनेजमेंट प्लान होते हैं हमारे पास कि जैसे अगर कोई भी डिजास्टर हो तो कोई क्या-क्या करेगा, कलेक्टर ये करेगा, पुलिस वाले ये करेंगे, इस प्रकार से हेल्प भेजी जाएगी, टेलीकम्युनिकेशन को ऐसे असेस किया जाएगा, लोगों को कहाँ पे हेल्प, लोगों को कहाँ रखा जाएगा, वो रिसोर्सेज कहाँ से आएंगे, पूरा का पूरा एक प्लान बना होता है कोई भी डिजास्टर जब किसी स्टेट को हिट करता है। उसी प्रकार से एक साइबर क्राइसिस को मैनेज करने का भी एक प्लान तैयार है सारी स्टेट्स के पास। उसके बाद CERT In, computer emergency response team. जब भारत के किसी क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, गवर्नमेंट वेबसाइट्स पर, की इंस्टॉलेशंस पर कोई भी साइबर अटैक होने का संभावना होती है या हो जाता है, तो computer emergency response team of India उस चीज को हैंडल करती है और कोशिश करती है कि ऐसा बिल्कुल भी, उसको रोकने का भी काम उन्हीं का है। डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट ने पहले ही अपना सर्ट बना रखा है, यानी कि एयरफोर्स के लिए एक अलग अपना सेंट्रल एक बना रखा है, क्या नाम है, कंप्यूटर इमरजेंसी टीम, आर्मी के लिए अलग बना रखा है और नेवी के लिए अलग बना रखा है। In pursuit of protection of critical Indian economy एक फिनसर्ट भी बन गया। फिनसर्ट बोले तो फाइनेंशियल computer emergency response team. तो यहां पर इसीलिए मैं फोकस कर रहा था उस समय सर्ट के ऊपर, S E R T, computer emergency response team. Bharat की Cybersecurity में सबसे इंपॉर्टेंट है कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम, जो कि भारत ने एक बना रखा है। आर्मी ने, सॉरी क्या कहते हैं, मिलिट्री ने, डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट ने अलग अलग सेक्टर के लिए एक बना रखा है, और एक पांचवा यानी कि फाइनेंशियल वाला भी बना रखा है। तो पांच हो गए, एक तो हो गया सर्ट इन जो कि सेंट्रल है, उसके बाद आर्मी नेवी का अपना सेक्टोरल है, और एक इंपॉर्टेंट वाला फाइनेंशियल, क्योंकि असली जो अटैक हो रहे हैं, जो मेन फंडा होता है वो इकोनॉमी से ही रिलेटेड होता है, ठीक है। और ये national critical infrastructure in protection centre, this one is important, ठीक है। ये यही है। Cyberterrorism पे, Cybersecurity पे और भी बात होगी, और पहले लेक्चर में या दो लेक्चर्स में थोड़ा सा समझना डिफिकल्ट भी होता है, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट टाइम हम उसके अंदर सारे के सारे नए नए जार्गन वर्ड्स हैं, तो it becomes a lot dense, right. तो चिंता मत कीजिएगा, गिव इट स्पेस. ये दोनों के दोनों वीडियो देखने के बाद स्पेस दीजिए, एक या दो दिन का रेस्ट कीजिए, ज्यादा इसके बारे में सोचिए मत। उसके बाद जब आप न्यूज़पेपर में जब ये वर्ड सुनना, वर्ड्स पढ़ना शुरू करेंगे या बुक्स में पढ़ना स्टार्ट करेंगे, तो आपको आसानी से ग्रहण होगा इनका जो एडेड जो चीजें होंगी। ऐसे लिखने में बहुत थोड़ा सा काम आ जाएगा, बहुत थोड़ी चीज की जरूरत होती है ऐसे लिखने में, ठीक है। कभी भी ऐसे आएगा तो Cybersecurity और Cyberterrorism की बस डेफिनेशन आएगी, थ्रेट्स का नाम लिख दीजिएगा बड़े सारे से, Cybersecurity का जो मॉडल, जेनरिक मॉडल मैंने आपको बताया उसको बना के दिखा सकते हैं, जैसे यहां पर हमने बनाया था इस प्रकार से। और फाइनली गवर्नमेंट की प्रिपरेशन, तो वो सर्ट इनके द्वारा, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोटोकॉल के द्वारा, Cybersecurity पॉलिसी के द्वारा, ये सब आप उसमें सिंपल लिख देंगे तो एक बहुत अच्छी तरीके से एक बढ़िया सा परफेक्ट आंसर इससे प्रिपेयर हो जाएगा, ठीक है। कोई समस्या की बात नहीं है। इसी सीरीज को मैं कल कंटिन्यू करूंगा, ठीक है। अभी हमारे पास तीन से चार कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक बने हैं। एक तो नॉर्थ ईस्ट इंसर्जेंसी, अगेन उसको भी दो लेक्चर की सीरीज में लिया जाएगा। क्यों? क्योंकि इस जो सातों की सातों सिस्टर स्टेट्स है नॉर्थ ईस्ट की, उन सब में इंसर्जेंसी है, इंडिविजुअल, हर एक में अलग अलग डिफरेंस है, तो उनको समझने और, और वो हमें और हम में से किसी को कोई भी नहीं मालूम है, राइट। जम्मू कश्मीर का भी पता था, नक्सलिज्म का भी पता था, लेकिन वहां क्या चल रहा है किसी को नहीं पता है। तो वी विल डिस्कस दैट, ठीक है, हम उसके बारे में करेंगे, तो वो दो सीरीज में करेंगे। एक डिजास्टर मैनेजमेंट पर भी एक क्लास बची हुई है, एक बॉर्डर मैनेजमेंट पर बची हुई है, और पांचवी होगी सिक्योरिटी फोर्सेस के बारे में। एक बेसिक डिस्कशन होगा सिक्योरिटी फोर्सेस कौन कौन सी है और वो क्या क्या काम करती है और कौन कौन से थिएटर या डोमेन पर काम करती है। तो टोटल इस सीरीज में आने वाली पांच और क्लासेस आपके बची हुई है, और जरूरत पड़ने पर अगर कोई एक और दो मिसलेनियस क्लासेस और भी होगी, so we will do that. यानी कि नेक्स्ट वीक में, नेक्स्ट वीक में ये पूरा का पूरा जो है internal security की सीरीज आपकी खत्म हो जाएगी।
जैसा कि मैंने बताया आपको आज क्लास के स्टार्टिंग में मैंने आपके जो यूट्यूब के कमेंट्स के क्वेश्चंस थे, आई टुक देम और मैंने उनको आंसर किया। वैसे अगर आप देखेंगे तो पुराने जितने भी वीडियोस हैं 10 के 10, उसमें जो भी नीचे आप कमेंट्स में क्वेश्चंस पूछ रहे हैं मैं उन सबका जवाब भी दे रहा हूँ। मोर इंपॉर्टेंटली अगर आपको ये वीडियो अप्रिशिएटिव लगते हैं तो मैं उनको भी सुनने के लिए काफ़ी वेट करता हूँ। और इस वीडियो, इस क्लास से भी रिलेटेड अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट्स में जरूर लिखिएगा, आई विल आंसर देम। और अगर कोई और सजेशन इंप्रूवमेंट हो तो please definitely share it with us, we would like to hear from you. Beyond that पढ़ते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। 30 नंबर का एक एस्से आएगा, 50 में से 30 नंबर का एस्से एक internal security पर आएगा। अगर ये है प्रिपेयर्ड तो सब चिल है, दूसरे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी हेल्प करेगा। Thank you very much students. I'll see you tomorrow with the new class on the internal security. My name is Amit Kalor, signing off from the StudyIQ. Have a very very nice day. Bye.